नमस्ते जी, वैदिक राष्ट्र में आपका स्वागत है। आज का हमारा विषय है धन क्यों पर्याप्त होना चाहिए। धन के संबंध में आज हम आचार्य_चाणक्य का मत जानने का प्रयत्न करेंगे कि क्यों धन पर्याप्त मात्रा में अर्जित करना चाहिए, किस तरह से अर्जित करना चाहिए, इस बारे में भी जानेंगे। आइए आगे बढ़ते हैं, विषय की ओर चलते हैं। उससे पहले आपको बता दें, वैदिक राष्ट्र पर हम लगातार प्रेरणादायक कहानियां, महापुरुषों के जीवन परिचय, वीर और वीरांगनाओं के प्रेरणादायक कहानियां, पंचतंत्र की कहानियां, वैदिक भजन आपके लिए लेकर आते हैं। इसीलिए वैदिक राष्ट्र को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन की घंटी को दबा दें और अपने कीमती सुझाव कमेंट करें। धन्यवाद। आइए विषय की ओर चलते हैं। आचार्य कहते हैं, यस्या अर्थस्य मित्राणि तस्या अर्थस्य बांधवः, यस्या अर्था सा पमालोके यस्य अर्था सचा जीवित। अर्थात संसार में जिसके पास धन है ना, उसी के सब मित्र हैं। प्रथम बात, संसार में जिसके पास धन है सारे लोग उसके मित्र हैं। जिसके पास धन होता है उसका शत्रु भी उसके साथ मित्रवत व्यवहार करता है। उसी से सब बंधु बांधव होते हैं, उसी के उसी के लोग जो हैं मित्र बन जाते हैं, परिवारजन बन जाते हैं उसके। वही श्रेष्ठ पुरुषों में गिना जाता है। जिसके पास धन होता है उसको लोग श्रेष्ठ मानते हैं, चाहे वो किसी कोटि का हो, और वही ठाट बाट में जीवन जीता है। अर्थात जिसके पास धन होता है उसके बहुत सारे मित्र होते हैं, लोग परिवार जन बन जाते हैं उसके, और वही श्रेष्ठ पुरुषों में गिना जाता है, वही ठाट बाट में जीवन जीता है। इसलिए धन पर्याप्त मात्रा में होना चाहिए। धन के बिना कोई कार्य नहीं चलता, चाहे अच्छा कार्य हो। धन परमात्मा नहीं है, परंतु उसका छोटा भाई अवश्य है परमात्मा का। सभी ने धन की महिमा के गीत गाए हैं। भर्तरी महाराज ने तो ठीक ही कहा है कि यस्यास्ति विप्तम सा नरः कुलीना सह पंडितः सा श्रुतवान गुणज्ञः एव सा एव वक्ता साचा दर्शनीय सर्वे गुणा कंचनमा आश्रयन्ते। नीतिशास्त्र जो है भर्तरी नीति शतक में कहा गया है, सैंतीस नंबर। जिसके पास धन है वही कुलीन माना जाता है, वही विद्वान है, वही शास्त्रज्ञ है, वही गुणी है, वही वक्ता है, अर्थात अच्छा बोलने वाला है, और वही दर्शनीय है। सारे गुण जो है स्वर्ण में निवास करते हैं। भर्तरी महाराज साफ कहते हैं कि सारे गुण जो हैं, गुणी होना, कुलीन होना, विद्वान होना, शास्त्रज्ञ होना, अच्छा वक्ता होना, अच्छा दर्शनीय व्यक्ति होना, ये सब सिर्फ धन में निवास करते हैं। जिसके पास धन है, अर्थ है, उसके ये सारी चीजें हो जाती हैं। लोग उसके मित्र बन जाते हैं, परिवारजन बन जाते हैं, उसके शत्रु उसके साथ मित्रवत व्यवहार करते हैं। और इस विषय को और ज्यादा गंभीरता से जानने के लिए कि धन की उपयोगिता क्या है और हमारे आचार्यों ने धन के बारे में क्या कहा है, पंचतंत्र का जो वीडियो है दूसरे तीसरे नंबर की कथा, उसको भी आप देख सकते हैं। उसमें भी धन के बारे में आचार्य विष्णु शर्मा ने और गहराई से बताया है। हर पक्ष पर बखूबी विचार किया गया है उसमें, आप उसको भी देख सकते हैं प्लेलिस्ट में वैदिक राष्ट्र की।
धन आवश्यक है, धन कमाओ परंतु ईमानदारी से कमाओ। प्रश्न उठता है कि धन कैसे कमाना चाहिए, तो धन ईमानदारी से कमाना चाहिए और धन कमाने के अलग-अलग तरीकों के बारे में पंचतंत्र में और ज़्यादा बताया गया है। इसीलिए और कमाए हुए धन का क्या करना चाहिए? आचार्य कहते हैं कि उपार्जितानाम विप्तानाम त्यागव एव ही रक्षणम ताड़गोद स्रक्ष संस्थानम परिवाह इमा फम साम। अर्थात कमाए हुए धन को व्यय कर देना, दान दे देना, भोग कर लेना ही उसकी रक्षा है। जो कमाओ या तो उसको व्यय कर दो या दान दे दो। जैसे तालाब के भीतर भरे हुए जल को निकालते ही रहने से पानी शुद्ध और पवित्र रहता है। अर्थात लगातार कमाते रहो और जो है उसको लगाते रहो और कमाते रहो, या तो उसको अपने ऊपर खर्च कर दो, दान दे दो, अच्छे कार्य में लगा दो, धन से धन बढ़ाने में लगा दो, लेकिन उसका उपयोग करते रहना चाहिए। भर्तरी ने धन की तीन गतियां बताई हैं महाराज भर्तरी ने नीति शतक में छत्तीस नंबर। क्या कहा है महाराज भर्तरी, क्या कहते हैं कि दानम भोगो नास्त्रियो गतज्ञो भवन्ति युक्तस्य यो न ददाति न भुक्तये तस्य तृतीया गतिर्भवति। दान देना, उपभोग करना और नष्ट हो जाना। दान दे देना, उपभोग कर लेना और खत्म हो जाना, धन की तीन गतियां होती हैं। धन की ये तीन गतियां हैं मात्र। जो ना तो दान देता है, ना खुद भोग करता है, ना उपयोग उसको उपयोग करता है, उसका धन नष्ट हो जाता है। अतः धन की रक्षा के लिए या तो दान दे दो या उपभोग कर लो। और इसके बारे में गहराई से जानने के लिए हमने आपको बताया पंचतंत्र का दूसरे या तीसरे कथा जो है उसको आप देखें एक बार, उसमें और गहराई से धन के संबंध में बताया गया है। इसी के साथ अन्य इस तरह की नीतिगत वचनों के लिए, प्रेरणादायक कहानियों के लिए, महापुरुषों और वीरांगनाओं के जीवन परिचय के लिए, वैदिक लेखों के लिए वैदिक राष्ट्र यूट्यूब चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन की घंटी को दबा दें और अपने कीमती सुझाव कमेंट अवश्य करें। धन्यवाद।